जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट। दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि Turkey और Greece के बीच में साइप्रस के हिस्से को लेकर टेंशन चल रहा है। साइप्रस के नजदीक जब से खनिज भंडार मिलने का संभावनाएं बढ़ा है, तब से ही Turkey का नजर Greece के क्षेत्र के ऊपर है और इस दरमियान Turkey द्वारा Greece को हर तरीके से धमकी देने का प्रयास किया जा रहा है। इवन Turkey Greece को लड़ाई का भी धमकी दे चुका है। पर दोस्तों, जो भी हो, जहाँ पे Turkey की तरफ से एक तरफ धमकी दिया जा रहा है, वहीं पे Greece ने कार्रवाई करके दिखाया। Turkey के इलीगल हरकतों को काउंटर करने के लिए Greece के जो कार्रवाई हुआ है, उससे Turkey का एक फ्रिगेट बुरी तरीके से डैमेज हो गया है, जबकि एक फाइटर एयरक्राफ्ट इतना डैमेज हुआ है कि कभी और रिपेयर नहीं हो सकता। तो दोस्तों, आज के वीडियो के सबसे पहले हिस्से में आप लोगों को Turkey का उसी फ्रिगेट के बारे में बताऊंगा जिसे Greece के 40 साल पुराना एक जहाज ने बुरी तरीके से डैमेज किया, जबकि वीडियो के सबसे आखिरी हिस्से में Turkish Air Force का हवा कैसे Greece के फाइटर पायलटों ने निकाला उसके बारे में भी बताऊंगा। तो दोस्तों, इसे डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों, हेलेस जनरल के मुताबिक Turkish Navy के एक नया नवेला फ्रिगेट जहाज को अपना मिशन को बीच में ही छोड़ना पड़ा, क्योंकि ये जहाज मिशन के दरमियान ये जहाज Greek Navy के 40 साल पुराने Limnos नामक एक फ्रिगेट के साथ टकराने के वजह से बुरी तरीके से क्षतिग्रस्त हो गया। दोस्तों, Turkish Navy के ये Kemal Reis जहाज और इस रेस नामक और एक रिसर्च जहाज को स्कॉट कर रहा था, जो शायद Greece के क्षेत्र के अंदर इलीगली रिसर्च का काम कर रहा था। दोस्तों, Kemal Reis जहाज द्वारा Mediterranean सी के जिस हिस्से के अंदर दूसरे जहाजों को स्कॉट किया जा रहा था, वहां का वेदर भी ऐसा है कि अब इस जहाज के क्षतिग्रस्त होने के वजह से इसका इस्तेमाल उस एरिया में नहीं किया जा सकता है, क्योंकि उस एरिया में दो से ढाई मीटर ऊंचा लहरें हैं जो इस क्षतिग्रस्त जहाज को और ज्यादा नुकसान पहुंचा सकता है और जिससे जहाज पूरा पूरी इतने बुरी तरीके से क्षतिग्रस्त हो सकता है कि जहाज डूबने का भी आशंका है। पर दोस्तों, हैरानी का बात तो ये है कि जहाज इतने बुरी तरीके से क्षतिग्रस्त होने के बावजूद Turkish Navy के अधिकारियों का अकड़ नहीं गया। जहाज को जहां पे लड़ाई छोड़ के भागना पड़ा, वहीं पे Turkish Navy के अधिकारियों द्वारा बयान ये दिया जा रहा है कि Turkey लड़ाई का मैदान छोड़ के नहीं भागेगा। जबकि दोस्तों, Turkey द्वारा इन बातों को छुपाने का भी प्रयास किया गया, लेकिन ग्रीक टाइम में Turkey के जहाज का फोटो को पब्लिश करते हुए Turkey के हकीकत के बारे में भी जिक्र कर दिया गया। दोस्तों, Greek Navy के जो जहाज Turkey के जहाज के साथ टकराया था वो लगभग अड़तीस साल पुराना एस टाइप फ्रिगेट है। और दोस्तों, इस फ्रिगेट का खासियत ये है कि ये काफी भारी भरकम स्टील द्वारा बनाया गया है। करीब करीब चार मीटर सॉलिड स्टील का इसका बो है और इसी बो जब टर्किश जहाज के साथ टकराया तो उसके रिजल्ट में टर्किश जहाज के जहां पे हेलीकॉप्टर हैंगर है वहां पे करीबन तीन मीटर लंबा और एक मीटर चौड़ा दरार आ गया। दोस्तों, इस घटना घटने के बाद Turkey द्वारा बदले के भावना से Greece के जहाज को क्षति पहुंचाने का भी प्रयास किया जा सकता है, लेकिन Greece के तरफ से भी साफ कर दिया गया है कि Greek Navy फुल अलर्ट में है और Turkey का इसी तरीके का कोई भी हरकत को काउंटर करने के लिए तैयार है। दोस्तों, Turkey का फजीयत पूरा सोशल मीडिया में हो रहा है। Turkey के जहाज को बार बार सोशल मीडिया में दिखाया जा रहा है और Turkey का जो पावरफुल कंट्री बनने का दावा है उसे धराशायी किया जा रहा है।
इवन सोशल मीडिया में तो ये भी ट्रोल किया जा रहा है कि Turkey के इन जहाजों को अब फिर से समुद्र में उतारने के लिए कम से कम चार से पांच महीना इंतजार करना पड़ सकता है और Turkey अब समुद्र के अंदर एक लाचार देश बन चुका है। दोस्तों दोनों जहाज को अगर आप कंपेयर करें तो आपको पता चलेगा कि Turkey का ये जहाज टेक्नोलॉजिकली ग्रीक जहाज से ज्यादा सुपीरियर था, इवन ज्यादा आधुनिक और कम से कम आधे उम्र का था। मतलब जहां पे Turkey का ये जहाज सन 2000 में कमीशन किया गया था, वहीं पे Greek Navy के जहाज को कम से कम आज से 38 साल पहले कमीशन किया गया था। और ये घटना साबित ये करता है कि टेक्नोलॉजिकली सुपीरियर होना काफी नहीं होता है या फिर आधुनिक हथियार रखना काफी नहीं होता है। सुपीरियरिटी तो स्किल में होता है और स्किल जिसके पास है वही आने वाले लड़ाई में जीतेगा। और दोस्तों इसीलिए ही Greek Navy और Greek Air Force के अधिकारियों को नेटो का सबसे अनुभवी लड़ाकू माना जाता है, जिनका सामना अब Turkey के साथ हुआ है। दोस्तों Turkey अपने हथियारों का दम दिखा के जहां पे Greece को आए दिन धमकाने का प्रयास कर रहा है, उसे भी अब सबक मिल चुका होगा कि धमकाना काफी नहीं होता है और नंबरों में बढ़ती मानना काफी नहीं है। दोस्तों अब चलिए जानते हैं कि Greek Navy के बाद Greek Air Force द्वारा किस तरीके से Turkey को धूल चटाया गया। दोस्तों नेवी के हरकतों के लगभग एक दिन बाद ही Greek Air Force के पायलटों ने साबित कर दिया कि क्यों उन्हें नेटो मेंबर के सबसे बेस्ट वॉरियर कहा जाता है। और दोस्तों ये घटना घटा था ग्रीक आइलैंड रोड्स में, जहां पे Greek Air Force और ग्रीक आर्मी के बीच में एक एक्सरसाइज हो रहा था और एक्सरसाइज को बिगाड़ने के लिए Turkish Air Force के तरफ से दो फाइटर एयरक्राफ्टों को Greece के एयर स्पेस के अंदर भेजा गया था। दोस्तों Turkey का ये फाइटर पायलट F-16 था, पर Greek Air Force के पायलटों द्वारा जिस तरीके से Turkey का इन हरकतों का जवाब दिया गया वो तारीफ करने वाला था। दोस्तों Greek Air Force के पायलटों द्वारा तब तक इंतजार किया गया जब तक Turkish Air Force की ये दो F-16 fighter aircraft Greek के एयर स्पेस के बहुत अंदर तक न आ जाए और बहुत अंदर तक आने के बाद जिस तरीके से Greek Air Force के पायलटों के द्वारा रेस्पॉन्स किया गया उससे Turkey को बाखूबी सबक मिल गया होगा कि किसी भी देश के एयर स्पेस को कभी वायलेट करना नहीं चाहिए, खास करके ऐसे देश का तो बिल्कुल नहीं करना चाहिए जिनके पायलटों के हौसले और हुनर के जवाब तुम ना दे सको। दोस्तों ग्रीक पायलटों द्वारा Turkey के इन दोनों फाइटर एयरक्राफ्टों को जिस तरीके से दबोचा गया और जिस तरीके से इस एरिया से बाहर खदेड़ दिया गया, ये अब इतिहास बन चुका है। Greek Air Force के पायलटों के जवाब से Turkish Air Force के पायलटों के अंदर घबराहट भर गया, खास करके दोनों फाइटर एयरक्राफ्टों में से दूसरा फाइटर एयरक्राफ्ट के पायलट जो काफी ज्यादा घबरा गए थे और तुरंत ही वहां से भागने में ही अपना खैर सोचे। दोस्तों ये फाइटर एयरक्राफ्ट तुरंत ही वहां से पीठ दिखा के भाग के Turkey के डेलेमन एयरपोर्ट में लैंड किए और लैंडिंग का वजह लो फ्यूल बताया जा रहा है। पर दोस्तों कुछ ग्रीक सोर्सेस के मुताबिक जो दो फाइटर एयरक्राफ्ट Greece के एयर स्पेस के अंदर आया था और जाके डेलेमन एयरपोर्ट में लैंड किए, उनमें से एक फाइटर एयरक्राफ्ट के इंजनों में इतना ज्यादा मुश्किल था कि वो लैंड के बाद और ऑपरेशनल नहीं हो पाया। इवन इंजन हवा में ही लैंडिंग से पहले डैमेज हो चुका था, जो लैंडिंग को और क्रिटिकल बनाया। एयरक्राफ्ट इतना ज्यादा क्षतिग्रस्त हो चुका था कि पायलट द्वारा एयरक्राफ्ट को सही तरीके से रनवे के ऊपर लैंड भी कराया जाना संभव नहीं हो पाया और रनवे के आखिरी हिस्से में जाके एयरक्राफ्ट एक तरीके से क्रैश लैंडिंग करने पे मजबूर हुआ। और दोस्तों इस घटना के वजह से Turkish Air Force के ये F-16 fighter aircraft इतने बुरी तरीके से क्षतिग्रस्त हो चुका है कि अब इसे और रिपेयर नहीं किया जा सकता।
रिपोर्टों के मुताबिक इन एयरक्राफ्टों को अब रिपेयर करने में Turkey को इतना ज्यादा खर्चा होगा कि इससे बेटर है कि नया एयरक्राफ्ट खरीद लिया जाए। ग्रीक सोर्सेस के तरफ से यह भी बताया जा रहा है कि दोनों फाइटर पायलटों को कोई भी नुकसान नहीं हुआ और कोई भी इंजर्ड नहीं है। इवन क्रैश लैंडिंग के बावजूद पायलटों को सेफली एयरक्राफ्ट से बाहर निकालना भी संभव हो पाया है। पर दोस्तों ये घटना भी ये साबित करता है कि फाइटर एयरक्राफ्ट या फिर आधुनिक हथियार होना काफी नहीं है, क्योंकि दोस्तों Greek Air Force और Turkish Air Force दोनों ही ऐसा Air Force है जिसमें F-16 सबसे बेहतरीन फाइटर एयरक्राफ्ट है। दोनों Air Force द्वारा ही F-16 का इस्तेमाल किया जाता है और ये घटना साबित ये कर रहा है कि Greek Air Force के पायलटों के पास ज्यादा स्किल है और लड़ाई में ये लोग ज्यादा ट्रेंड है। इसीलिए सेम तरीके का एयरक्राफ्टों के बावजूद एक एयरक्राफ्ट दूसरे एयरक्राफ्ट को इतना ज्यादा क्षतिग्रस्त करने में सफल रहा या फिर हवा में इतना ज्यादा डराने में सफल रहा कि Turkish Air Force के फाइटर पायलटों को पीठ दिखा के भागना पड़ा। दोस्तों इवन आपके जानकारी के लिए बता दूं कि Turkish Air Force में F-16C ब्लॉक 40, 50 और 52 जैसे आधुनिकतम फाइटर एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल किया जा रहा है जो Turkey में ही बनाया जाता है। और दोनों देशों के पास F-16 होने के बावजूद Turkey को जहां पे हार मानना पड़ा, वहीं पे आप सोचिए Greece द्वारा जहां पे राफेल एयरक्राफ्टों को अपने बेड़े में शामिल करने का इरादा रखा जा रहा है, वहीं पे राफेल एयरक्राफ्ट Greece के Air Force में शामिल होने के बाद Turkey का हालत क्या होगा। दोस्तों कुछ ही दिनों के अंतराल के अंदर जिस तरीके से Turkish Navy के नया नेवेला जहाज और Turkish Air Force के सबसे बेहतरीन फाइटर एयरक्राफ्ट को इतने बुरी तरीके से क्षतिग्रस्त किया गया है, उससे यह भी साबित होता है कि Turkey अब Greece और Mediterranean सी के बीच में इस तरीके से फंस चुका है कि वहां से बाहर निकालना Turkey के लिए अब संभव नहीं है। शी जिनपिंग के बाद अर्दोगान द्वारा जिस तरीके से अपने विस्तारवादी नीति को आगे बढ़ाया जा रहा था, उसे एक तरफ जहां पे भारत द्वारा मात दिया गया तो वहीं पे और एक प्रो डेमोक्रेटिक देश Greece द्वारा भी Turkey के हरकतों को मात देते हुए ये दिखाया गया कि डेमोक्रेसी का पावर कितना ज्यादा है और विस्तारवादी नीतियों का जमाना अब नहीं रहा। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।